तो आलू के पापड़ को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो आलू लिया है, सात पीसेस लिए हैं, बड़े बड़े साइज़ के आलू हैं ये। इन्हें अच्छे से मैंने तीन सीटी बॉईल कर लिया है कुकर में और छील लिया है। और अब हमें आलू को अच्छे से मैश करना है तो मैं यहाँ पर मैशर की हेल्प से इसे अच्छे से मैश कर लूँगी। आप चाहे तो यहाँ पर कटोरी का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप कद्दूकस भी कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास सिलपट्टा है तो आप उससे भी कर सकते हैं। बस इसमें बिल्कुल भी गुठली नहीं होनी चाहिए, आलू के पीसेस बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। आप जैसे भी इसे मैश कर, करना चाहें आप कर सकते हैं। तो मैं सारे आलूओं को अच्छे से मैश कर लूँगी। तो ये हमारे आलू अच्छे से मैश हो चुके हैं। तो अब इसमें डालेंगे ये कुटी हुई लाल मिर्च, एक बड़े चम्मच मैं डाल रही हूँ। और अब इसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच साबुत ज़ीरा और डालेंगे एक बड़े चम्मच नमक या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग। ज़्यादा नमक ना डालें वरना आलू के पापड़ अच्छे नहीं लगेंगे, कड़वे भी हो जाएंगे। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हाथों से। तो ये हमने बहुत ही अच्छे से मिक्सचर को पूरा मिक्स कर लिया है। तो पापड़ बनाने के लिए ये रेडी है। तो अब हमें क्या करना है, ये एक पॉलीथीन शीट ले लेनी है बड़ी सी कोई भी, और एक छोटी पॉलीथीन शीट लेनी है, कोई भी आप ले सकते हैं। ये मैंने जो परचेज़ किए थे, मैं ग्रॉसरीज़ परचेज़ करती हूँ, उसी की पॉलीथीन मैंने ले ली है और इस तरीके से कट कर लिया है उसे। थोड़ा सा ऑयल लेंगे, कोई भी रिफाइंड ऑयल या कुकिंग ऑयल, और चाहिए हमें एक प्लेट, इसकी हेल्प से हम पापड़ बनाएंगे। तो ये मिक्सचर हमने ले लिया है आलू का, और हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे ताकि आलू का जो मिक्सचर है वो हाथों पर चिपके नहीं और इजीली बन जाए। तो थोड़ा सा ये मिक्सचर हम उठाएंगे और इस तरीके से हमें इसे थोड़ा सा लंबा कर लेना है। इसे इजीली जो है इसके पीसेस हो जाएंगे। तो ये छोटे-छोटे हमें इस तरीके से लोइयाँ बना लेनी है इस तरीके से। तो सभी लोइयों को मैं ऐसे ही बना लूँगी। जितने भी आप बड़े बनाना चाहें उतने बड़े ले लें। और ये थोड़े से मैंने बना करके रखे हैं। और अभी हमें क्या करना है, ये पॉलीथीन शीट जो है उस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है ताकि पापड़ चिपके नहीं। एक लोई को हम इस पर रखेंगे और ऊपर से थोड़ा सा और ऑयल लगा देंगे और अब इसको इस तरीके से कवर कर देंगे और ये प्लेट की हेल्प से इसे बनाएंगे। मैं इसे दबा दे रही हूँ अच्छे से, ये अच्छा सा शेप आ जाएगा। अच्छे से इसे आप दबा दें, बहुत मोटा ना रखें और बहुत ज़्यादा पतला भी ना करें, और थोड़ा बहुत इसे हाथों से फैला दें। आप चाहे तो इसे बेलन की हेल्प से भी कर सकते हैं। और इस तरीके से हल्के हाथों से इसे उठा लें तो ये बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा।
और इसे हमें इस शीट पर फैलाना है। तो इस तरीके से आप इजीली फैला सकते हैं। हल्का सा प्रेस करेंगे साइड से और ये शीट को हटा लेंगे। ये बहुत ही ईज़िली निकल जाएगा। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमें दूसरा भी पापड़ बना लेना है। तो मैं एक बार आपको और दिखा देती हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर बेलन से भी इसको बना सकते हैं या फिर आपकी हेल्प से भी अच्छे से फैला सकते हैं। तो जहाँ पर थोड़े से मोटा रह गया है, मैं हाथों से फैला ले रही हूँ उसे। अच्छे से इसको फैला लेंगे। तो आप अपने साइज़ के हिसाब से जैसा भी आपको पसंद है, छोटा या फिर बड़ा, उस हिसाब से आप इसे बना सकते हैं। तो मैं सारे पापड़ बिल्कुल इसी तरीके से बना लूँगी। तो ये हमने सारे पापड़ बना लिए हैं और मैं इसे पंखे की नीचे मैंने रखा है ताकि ये सूख जाए, क्योंकि मैंने इसे नाइट में बनाया है। तो ये देखिए सुबह हो गई है और मैंने इसे पलटा नहीं है, ये अपने आप ही सारे पापड़ ने पॉलीथीन को छोड़ दिया है। तो अभी ये दूसरे साइड से भी हम इसे पलट देते हैं ताकि अच्छे से सूख जाए। तो दो दिन का समय लगेगा, ये बहुत ही अच्छे से ड्राई हो जाएँगे।
तो ये देखिए, दो दिन हमने इसे धूप में अच्छे से सुखा लिया है, बिल्कुल अच्छे से ये ड्राई हो गए हैं और बहुत ही अच्छे हमारे ये आलू के पापड़ बने हैं। तो इसको हम एक बार फ्राई करके देख लेते हैं। तो ये ऑयल गरम हो गया है कढ़ाई में, तो इसे हम डीप फ्राई करके देख लेते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा पापड़ सिक करके रेडी हो गया है। मैं एक और पापड़ आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, ये भी रेडी हो गया है।
तो ये बहुत ही क्रिस्पी भी बना है, देख सकते हैं आप, इसकी आवाज़ भी सुन सकते हैं। बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बना है ये। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करेगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मैं मिलूँगी मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।